Hello दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Three Little Tutor में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सभी स्टेटों कि भारत के सभी स्टेटों में आरटीई के तहत एडमिशन प्रक्रिया जारी है। इस एडमिशन प्रक्रिया में प्राइवेट स्कूलों में पच्चीस परसेंट सीटें गरीब और डिसएडवांटेज बच्चों के लिए रिजर्व रखी जाती है। तो इसी कड़ी में झारखंड में भी बीस तारीख से फॉर्म भरे जा रहे हैं। अब झारखंड में थोड़ा सा प्रक्रिया अलग है, इसलिए थोड़ा सा लोगों को दिक्कत हो रही है। तो ये वीडियो मैं लेकर आया हूँ जिसमें आपके सारे डाउट क्लियर होने वाले हैं। तो ये वीडियो शुरू से आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि वहाँ एडमिशन प्रक्रिया जो है स्टेट लेवल पर नहीं है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर है और अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में अलग अलग नोटिस आती है और अलग अलग फॉर्म जमा होते हैं। लेकिन इस बार प्रक्रिया में कुछ बदलाव भी हुए हैं, उस बदलाव की भी बात करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या प्रक्रिया है, क्या बदलाव है, क्या एज है, सभी कुछ जो आपको जानना जरूरी है। तो सबसे पहले जो नोटिस आप देख रहे हैं यह बोकारो डिस्ट्रिक्ट का नोटिस है, क्योंकि मैं आपको पहले ही बता दिया हूं कि वहां डिस्ट्रिक्ट वाइज नोटिस आती है और डिस्ट्रिक्ट वाइज एडमिशन होते हैं। तो ये नोटिस है दो हज़ार चौबीस पच्चीस सत्र में एडमिशन के लिए। जैसे आप देख पा रहे होंगे कि निजी विद्यालयों में सत्र दो हज़ार चौबीस पच्चीस में अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात एवं अन्य पिछड़ा वर्ग, नॉन क्रीमी लेयर एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के प्रवेश हेतु छात्र छात्राओं के पंजीयन हेतु आवेदन पत्र। तो इस नोटिस में आप देख सकते हैं कि इसमें बताया गया है कि इसमें कौन कौन एलिजिबल है, कौन कौन फॉर्म भर सकता है। तो एलिजिबल कौन है? अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात एवं अन्य पिछड़ा वर्ग जो नॉन क्रीमी लेयर होना चाहिए एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, उन्हीं के लिए ये फॉर्म आया है। तो ये फॉर्म का ऑनलाइन आवेदन भरने की प्रारंभ तिथि है बीस जनवरी दो हज़ार चौबीस और इसका जो लास्ट डेट है वह दस फरवरी दो हज़ार चौबीस है। तो इससे देखिए यह क्लियर हो जा रहा है कि इस बार जो फॉर्म भरे जाएंगे वह ऑनलाइन भरे जाएंगे, जबकि पहले यह ऑफलाइन भरे जाते थे, लेकिन इस बार से यह ऑनलाइन हो गए हैं। आवेदन फॉर्म को आसानी से और जल्दी भरना सुनिश्चित करने के लिए कृपया निम्नलिखित को तैयार रखें। अब आपके पास क्या क्या होना चाहिए वो इसमें बताया गया है। भारतीय सिम कार्ड के साथ एक वैध मोबाइल नंबर, आवेदन से संबंधित सभी जानकारी पंजीकरण के दौरान दिए गए मोबाइल नंबर पर एस एम एस द्वारा भेजी जाएगी। आपको दृढ़ता से सलाह दी जाती है कि आप अपना मोबाइल नंबर भारतीय सिम कार्ड के साथ पंजीकृत कराएं, ना कि रिश्तेदारों, दोस्तों, एजेंट, साइबर कैफे संचालकों या अन्य का पंजीकृत कराएं। मतलब आपको अपना खुद का मोबाइल नंबर यानी अपने घर का मोबाइल नंबर ही रजिस्टर कराना है, क्योंकि उस पर एस एम एस जाएगा, उस पर ओ टी पी जाएगी और अगर आपके बच्चे का सिलेक्शन होता है तो उस पर सूचना भी जाएगी। नेक्स्ट है, प्रवेश चाहने वाले बच्चे की एक डिजिटल तस्वीर या स्कैन की गई तस्वीर अधिकतम पाँच सौ के बी आकार की जे पी ई जी फाइल में होनी चाहिए। तो फोटो जो होनी चाहिए वो पाँच सौ के बी से कम की होनी चाहिए और जे पी ई जी फाइल में होनी चाहिए, यानी जे पी जी फॉर्मेट में होनी चाहिए। अब जे पी ई जी फॉर्मेट क्या है? या फाइल का फॉर्मेट है, यानी जो हम फोटो खींचते हैं वह या तो जे पी ई जी होता है या तो जे पी जी होता है, और ये दोनों वैलिड रहता है, यानी पी डी एफ फॉर्मेट में वैलिड नहीं रहेगा।
तीसरे नंबर में है पिता और माता के आधार कार्ड का विवरण। यदि बच्चा बोकारो में किसी अन्य स्थान पर रह रहा है तो अभिभावक का आधार नंबर भी आवश्यक है। तो माता और पिता के आधार कार्ड का विवरण चाहिए। चूँकि यह बोकारो डिस्ट्रिक्ट का है इसलिए यहाँ बोकारो लिखा हुआ है, लेकिन आप अपने डिस्ट्रिक्ट में आपका अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम रहेगा। तो इसका कहने का मतलब ये है कि अगर बच्चा कहीं अन्य जगह पर रह रहा है तो अभिभावक का आधार नंबर भी जरूरी है, उसको भी देना पड़ेगा। एक बार एक आवेदन पत्र जमा कर दिया गया है और आवेदन जमा कोड उत्पन्न हो गया है। जमा किए गए आवेदन पत्र को संपादित नहीं किया जा सकेगा। अगर आपने एक बार फाइनल सबमिट कर दिया है तो उसको फिर एडिट नहीं कर पाएंगे, उसको फिर से चेंज नहीं कर पाएंगे। छात्रों को बोकारो जिले का निवासी होना चाहिए, यानी कि छात्र को उसी जिले का निवासी होना चाहिए। डॉक्यूमेंट नीडेड, अब क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं। जन्म पंजीकरण के लिए सक्षम प्राधिकारी द्वारा जारी जन्म प्रमाण पत्र के रूप में आयु के प्रमाण का पत्र, इसमें अधिसूचित क्षेत्र परिषद, नगर पालिका, नगर निगम से प्रमाण पत्र, ग्राम पंचायत, सैन्य अस्पताल के रिकॉर्ड से जन्म तिथि के बारे में उद्धरण और रक्षा कर्मियों के सेवा रिकॉर्ड शामिल होंगे। प्रवेश के समय जन्म तिथि का मूल प्रमाण पत्र स्कूल के समक्ष प्रस्तुत किया जाना चाहिए। स्कूल द्वारा सत्यापन के बाद यह माता पिता को वापस कर दिया जाएगा। तो जन्म प्रमाण पत्र में क्या क्या रहेगा? नगर निगम, नगर पालिका द्वारा जो दिया जाता है वह, या आपके तहसील द्वारा जो बनता है वह, या ग्राम पंचायत के द्वारा, या अस्पताल के द्वारा जो मिलता है, या अगर कोई रक्षाकर्मी है तो उसके रक्षा रिकॉर्ड में अगर बच्चे का जन्म तिथि दर्ज है तो वह भी मान्य होगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि कोई भी ऐसा सरकारी कागज जिसमें जन्म तिथि दर्ज है उसको मान लेंगे, लेकिन बाद में आपको जन्म प्रमाण पत्र का ओरिजिनल देना पड़ेगा। पिता और माता का आधार कार्ड, यदि माता और पिता जीवित नहीं है या बच्चा किसी अन्य स्थान पर रहता है तो अभिभावक का आधार कार्ड अनिवार्य है। तो माता पिता का आधार कार्ड जरूरी है और अगर माता पिता जीवित नहीं है तो अभिभावक का आधार कार्ड अनिवार्य है। यहाँ दो चीज़ें आप देखे होंगे, ऊपर भी यहाँ दिखाया गया है कि अगर बच्चा दूसरे जगह रह रहा है तो उसको तो अभिभावक का आधार नंबर भी आवश्यक है। तो अभिभावक और माता पिता में अंतर थोड़ा सा समझ लीजिए। अभिभावक मतलब कोई भी जो उसका गार्जियन है, जो उसकी देखरेख कर रहा है, वो अभिभावक होता है। तो जैसे माता पिता कहीं दूसरे शहर में रहते हैं और बच्चा कहीं पढ़ने के लिए दूसरे शहर में रहता है, या अपने नानी के यहाँ रहता है, अपने चाचा के साथ रहता है, अपने मामा के साथ रहता है, तो उसमें अपने चाचा और मामा का आधार कार्ड भी देगा। क्योंकि उनको यह साबित करना पड़ेगा कि यह बच्चा यहीं मेरे साथ रहता है, तो इसीलिए अभिभावक का आधार कार्ड भी ज़रूरी है। अगर माता पिता के साथ रहता है तो केवल माता पिता का आधार कार्ड ज़रूरी है, लेकिन अगर किसी अन्य के साथ रहता है तो उनका आधार कार्ड भी ज़रूरी है।
तीन नंबर में है अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात, अन्य पिछड़ा वर्ग, N C L, E W S, B P L प्रमाण पत्र। एक प्रमाण पत्र जिसमें कहा गया है कि बच्चा अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात, E W S, O B C non creamy layer, E W S, B P L श्रेणी जैसा लागू हो से संबंधित है, संबंधित राज्य सरकार, केंद्र सरकार में सक्षम प्राधिकारी द्वारा जारी। तो अगर आप किसी रिजर्व कैटेगरी से आते हैं तो आपका रिजर्व कैटेगरी का प्रमाण पत्र होना चाहिए और वह संबंधित राज्य सरकार या केंद्र सरकार से सक्षम अधिकारी द्वारा निर्गत हुआ होना चाहिए। आय प्रमाण पत्र बहत्तर हज़ार से कम होना चाहिए और प्राधिकरण द्वारा अगस्त दो हज़ार तेईस से पहले जारी किया जाना चाहिए। यानी आय प्रमाण पत्र बहत्तर हज़ार से कम होना चाहिए, तब वह दुर्बल वर्ग में गिना जाएगा और यह अगस्त तेईस से पहले का जारी नहीं किया जाना चाहिए, यानी अगस्त तेईस के बाद का जारी हुआ होना चाहिए। यदि बच्चा किसी रक्त संबंधी के घर में रह रहा है तो बिजली bill, gas bill, bank passbook या अभिभावक के नाम पर ड्राइविंग लाइसेंस जमा करना होगा। अगर वह बच्चा, जैसे अभी मैं बताया कि चाचा, मामा, नाना, नानी के यहाँ रह रहा है, तो उनके पते का प्रूफ के रूप में उनके नाम से जो गैस का बिल है, बिजली का बिल है, बैंक पासबुक है या ड्राइविंग लाइसेंस है, उसको देना होगा। एज, अब उम्र कितनी होनी चाहिए? तो प्री नर्सरी के लिए आयु सीमा तीन वर्ष से अधिकतम चार वर्ष, एल के जी नर्सरी के लिए आयु तीन वर्ष छः महीने से अधिकतम चार वर्ष छः महीने और कक्षा एक के लिए आयु सीमा पाँच वर्ष छः महीने से अधिकतम सात वर्ष होनी चाहिए या उम्र इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस को होनी चाहिए। कम दूरी के छात्रों को उच्चतम प्राथमिकता दी जाएगी। अब इसमें दूरी का भी बता दिया गया है कि जो जितना नज़दीक का रहेगा उसको उतनी प्राथमिकता दी जाएगी। डिस्टेंस, दूरी की सीमा। The distance between the residence of the student and school should be less than or equal to seven kilometers. Student with lesser distance will be given higher priority. तो स्कूल और बच्चे के घर के दूरी सात किलोमीटर या उससे कम होनी चाहिए और जो बच्चा ज़्यादा नज़दीक का रहेगा उसे प्रायोरिटी मिलेगी। नौ नंबर में है शारीरिक रूप से विकलांग पी एच के लिए आरक्षण निम्न श्रेणी में से है। तो जो बच्चा दिव्यांग होगा उसको निम्न श्रेणी में आरक्षण मिलेगा, यानी ओ एच ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप और एल वी लोअर विजन, यानी जो आँख से हैंडीकैप है, दिव्यांग है, और जो हड्डी वाला दिव्यांग होता है यानी जो हाथ पैर से दिव्यांग होता है उसको आरक्षण मिलेगा। रिजेक्शन ऑफ एप्लीकेशन, आवेदन रद्द करना। तो किस किस कारण से आवेदन रद्द हो सकते हैं? पहला कारण है यदि निर्धारित तिथि के भीतर मुद्रित आवेदन के साथ आवश्यक दस्तावेज जमा नहीं किए जाते। अगर आपने ऑनलाइन आवेदन किया है और उसमें सारे कागज लगाकर उसे जमा नहीं किया है तो आवेदन आपका रद्द माना जाएगा। यदि अभ्यर्थी निर्धारित तिथि तक आवंटित विद्यालय में दस्तावेज जमा करने के बावजूद रिपोर्ट नहीं करता, जैसे कि मान लीजिए आपने दस्तावेज तो जमा कर दिए लेकिन एडमिशन के लिए रिपोर्ट नहीं कर रहे हैं, तब भी आपका रद्द माना जाएगा।
तीन नंबर में है, यदि उम्मीदवार सभी संबंधित दस्तावेज प्रस्तुत नहीं करता, यानी अगर आप आधा अधूरा दस्तावेज यानी डॉक्यूमेंट प्रस्तुत करते हैं तब भी आपका रद्द माना जाएगा। ग्यारह नंबर में है, आवेदन करते समय आवेदक को विद्यालय से दूरी के अनुसार तीन विद्यालयों का चयन करना होगा। सत्यापन के बाद जिला शिक्षा अधीक्षक द्वारा स्कूल आवंटित किया जाएगा। तो आवेदन करते समय आपको विद्यालय से दूरी के अनुसार तीन विद्यालय को चुन लेना है। बाकी फिर जो जिला शिक्षा अधीक्षक है वह आपको स्कूल आवंटन करेगा। योग्यता सूची में चयनित होने की स्थिति में सूची की तिथि से दस दिनों के भीतर विद्यालय के प्रवेश प्रभारी को सूचित करना होगा और आवंटित विद्यालय में प्रवेश लेना होगा। जैसे ही आपके बच्चे का नाम आएगा, दस दिनों के अंदर आपको जाके रिपोर्टिंग करके एडमिशन लेना होगा। वेब पेज पर मेरिट सूची में दर्शाई गई प्रवेश की तिथि अंतिम होगी और ऐसा न करने पर आवेदक अपनी उम्मीदवारी खोने के लिए उत्तरदायी होगा। तो जो वेबसाइट है जिस पे आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे उस पे और जिला की जो वेबसाइट है उस पे भी लास्ट डेट बताया जाएगा, उस डेट के अंदर ही आपको जाकर एडमिशन लेना है। जिला शिक्षा अधीक्षक का निर्णय सभी परिस्थितियों में अंतिम एवं आवेदक के लिए बाध्यकारी होगा। तो जो जिला शिक्षा अधीक्षक है वह सर्वोपरि रहेगा, उसी का आदेश मान्य होगा। जिला शिक्षा अधीक्षक के पास आवश्यक समझे जाने वाले किसी भी अन्य नियमों और शर्तों को संशोधित करने बदलने का अधिकार है। उनको अधिकार दिया गया है, कुछ चेंज भी कर सकते हैं। फिर इसमें क्षेत्राधिकार द्वारा बताया गया है, हेल्प डेस्क बताया गया है, मोबाइल नंबर बताया गया है जहां से आप हेल्प ले सकते हैं। तो ये जानकारी थी जो दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए है, बहुत महत्वपूर्ण जानकारी थी, लेकिन इसमें दो तीन चीज़ें छूट रही थी जिसे मैं कवर करने के लिए आपको दूसरे पी डी एफ की तरफ ले चलता हूं और वहां आपको दिखाता हूं। यह एक और नोटिस है जो कार्यालय जिला शिक्षा अधीक्षक रांची द्वारा जारी किया गया था, जिसमें आप देख सकते हैं कि निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ की धारा बारह वन गा के अनुपालन में गैर सहायता प्राप्त निजी विद्यालय अल्पसंख्यक को छोड़कर प्रवेश कक्षा में पच्चीस प्रतिशत सीटों पर पड़ोस के क्रमशः एक किमी, तीन किमी, अंततः पाँच किमी दूरी सीमा तक अभिवंचित समूह, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक समुदाय, चालीस परसेंट से अधिक निःशक्त बच्चे एवं अनाथ बच्चे एवं कमजोर वर्ग जिनमें परिवार के सभी स्रोतों से वार्षिक आय बहत्तर हजार से कम हो के बच्चों का नामांकन पूर्ण किया जाना है। अभिभावकों की सुविधा के लिए सूचित किया जाता है कि का पास पड़ोस की दूरी सीमा का निवासी होने के लिए पालक अभिभावक का आधार कार्ड, मतदाता परिचय पत्र, MNREGA job card, ration card, driving licence, बिजली बिल जिसमें उनका नाम एवं निवास का पता अंकित होंगे, यह वैलिड रहेगा। खा अभिवंचित एवं कमजोर वर्ग की मान्यता के लिए पालक अभिभावक का जाति प्रमाण पत्र, निःशक्त बच्चों के लिए चिकित्सा पदाधिकारी द्वारा निर्गत निःशक्तता प्रमाण पत्र एवं आय के लिए अंचलाधिकारी द्वारा निर्गत आय प्रमाण पत्र मान्य होगा।
तो इसमें आप देख सकते हैं कि बड़े अच्छे से बताया गया है कि आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट देना है और किस नाम से देना है। तो ज़्यादातर इसमें पालक या अभिभावक के नाम से ही डॉक्यूमेंट लगेगा, केवल डेट ऑफ बर्थ का जो डॉक्यूमेंट है वह बच्चे का नाम का रहेगा। गा में है नर्सरी एल के जी में नामांकन हेतु उम्र तीन वर्ष छः माह से चार वर्ष छः माह के बीच एवं प्रवेश कक्षा एक में नामांकन हेतु पाँच वर्ष छः माह से सात वर्ष के बीच होगी। उम्र की गणना कटाव तिथि इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस की होगी। आवेदन कार्यालय website W W D S C Ranchi dot com पर ऑनलाइन दृश्य दिनांक इतने से इतने के बीच भरा जाएगा एवं भरे गए आवेदन पत्र का प्रिंट निकालकर सभी दस्तावेज को संलग्न करते हुए संबंधित विद्यालय के कार्यालय में दिनांक चौदह तीन दो हज़ार बाईस तक अनिवार्य रूप से जमा करना होगा। यह पिछली नोटिस है, मैं इसमें इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको क्लियर हो जाए। जैसे इसमें क्लियर बताया गया है कि सभी दस्तावेज लगाकर आपको विद्यालय के कार्यालय में ले जाकर जमा करना है। आवेदन पत्र जमा करने के समय संलग्न किए गए प्रमाण पत्रों का संबंधित विद्यालय संबंधित वेबसाइट से अनिवार्य रूप से सत्यापन करेंगे। अतएव कोई भी गलत प्रमाण पत्र संलग्न किए जाने की पूरी पूरी जवाबदेही संबंधित पालक अभिभावक की होगी। तो इसमें बताया गया है कि जब आप लेके जाएंगे तो वहाँ चेक भी होगा, इसलिए आप वहाँ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी लेके जाइएगा। अब एक नोटिस और आपको मैं दिखाना चाहता हूँ। उसके बाद इसमें रांची जिले में कितने स्कूल हैं उनकी लिस्ट दी गई है, उसमें कितनी सीट है, सीट वूट की जानकारी दी गई है। बाकी इसमें कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं है। बाकी ये नोटिस है, नोटिस को भी आप वीडियो को पुश करके पढ़ सकते हैं। बाकी यहाँ कुछ नोट दिए गए हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं, मैं इसे नहीं पढ़ूंगा। इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं कि आपको क्या क्या कागज़ देना है वो मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। जन्म प्रमाण पत्र के रूप में आप जन्म, मृत्यु एवं विवाह प्रमाण पत्र अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अंतर्गत जन्म प्रमाण पत्र जो बनता है वो दे सकते हैं। अस्पताल सहायक नर्स और मिडवाइफ एन एम रजिस्टर अभिलेख दे सकते हैं। आंगनवाड़ी अभिलेख दे सकते हैं। माता पिता या अभिभावक द्वारा बच्चे की आयु का घोषणा पत्र भी दे सकते हैं। फिर सेकंड है आवास प्रमाण पत्र। आवास प्रमाण पत्र में आप क्या दे सकते हैं? बच्चे का नाम वाले पिता माता के नाम पर जारी राशन कार्ड, बच्चे का या उसके माता पिता के निवास का प्रमाण पत्र, माता पिता में से किसी एक का निवास का प्रमाण पत्र, आधार कार्ड या जॉब कार्ड ये दे सकते हैं। आय प्रमाण पत्र के लिए आप अंचलाधिकारी, मुखिया, वार्ड कमिश्नर द्वारा जारी आय प्रमाण पत्र दे सकते हैं। बी पी एल राशन card दे सकते हैं। अभिवंचित वर्ग के प्रमाण के लिए आप उपायुक्त, अनुमंडलाधिकारी, अंचलाधिकारी कार्यालय द्वारा जारी जाति प्रमाण पत्र दे सकते हैं। सरकारी अस्पताल का चिकित्सा प्रमाण पत्र यदि बच्चा निःशक्त हो तो दे सकते हैं। अनाथ बच्चे की स्थिति में अंचलाधिकारी, मुखिया, वार्ड कमिश्नर द्वारा जारी प्रमाण पत्र वैलिड रहेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था, इसको भी इसीलिए मैं शामिल किया था क्योंकि इसमें सारी पिक्चर क्लियर हो गई है आपको क्या देना है। फिर भी मैं आपको बोलूँगा कि सभी ज़िले में कुछ अंतर हो सकते हैं, इसलिए आप अपने ज़िले का नोटिस ज़रूर देखिएगा, अपने ज़िले के नोटिस के अनुसार कागजात की व्यवस्था करिएगा और उसी हिसाब से आप उसको लगाइएगा। अब मैं आपको एक दूसरी न्यूज़ की तरफ ले जाना चाहता हूं जिसमें यह क्लियर हो रहा है कि ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे।
इसमें देख सकते हैं लिखा हुआ है बी पी एल एडमिशन के लिए अब करना होगा ऑनलाइन आवेदन, यानी अब ऑनलाइन आवेदन करना होगा। जिला शिक्षा विभाग ने की तैयारी, डी सी वरुण रंजन ने दी प्रस्ताव को मंजूरी। तो ये दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए है और ये धनबाद की न्यूज है। मैं इसे पढ़कर भी सुना देता हूँ। सत्र दो हज़ार चौबीस पच्चीस में पब्लिक स्कूलों में बी पी एल एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए तैयार हो जाएं। आर टी ई निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार सेल सह डी एस सी कार्यालय ने आवेदन व एडमिशन में एकरूपता बनाए रखने के लिए ऑनलाइन प्रक्रिया की कवायद शुरू कर दी है। प्रस्ताव को डी सी वरुण रंजन ने मंजूरी दे दी है। संभावना है कि जल्द ही आर टी ई सेल की ओर से बी पी एल एडमिशन के ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू करने का आदेश जारी हो जाएगा। स्थानीय विभाग इसकी तैयारी में जुट गया है। जनवरी में ऑनलाइन आवेदन मांगा जाएगा। तो ये पहले की न्यूज़ है, इसमें पहले ही बता दिया गया था कि इस बार ऑनलाइन होंगे। बाकी जानकारी इसमें आप पढ़ सकते हैं वीडियो को पॉज करके, बाकी कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। तो जितनी जानकारी मेरे पास थी उन सभी जानकारियों को मैं दिया हूँ और मैं कोशिश किया हूँ कि आपके सारे डाउट क्लियर हो सकें। लेकिन अगर अब भी आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम सभी कमेंट का जवाब देते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you, thank you for watching.